C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय बारह। अनुपात और Samanupat. पृष्ठ दो सौ चौंसठ। बारह दशमलव एक। भूमिका। हमारे दैनिक जीवन में अनेक बार हमें दो एक जैसी राशियों की तुलना करनी पड़ती है। उदाहरणतः, अवनी और शैरी ने अपनी स्क्रैप फ़ाइल के लिए फूल इकट्ठे किए। अवनी ने तीस और शैरी ने पैंतालीस फूल इकट्ठे किए। हम कह सकते हैं कि शैरी ने अवनी से पैंतालीस घटा तीस बराबर पंद्रह फूल अधिक इकट्ठे किए। यह अंतर द्वारा तुलना की एक विधि है। रहीम का कद 150 सेंटीमीटर और अवनी का 140 सेंटीमीटर है। इस प्रकार रहीम का कद अवनी से 150 सेंटीमीटर घटा 140 सेंटीमीटर बराबर 10 सेंटीमीटर अधिक है। यदि हम एक चींटी और एक टिड्डे की लंबाई की तुलना करना चाहें तो अंतर द्वारा इस तुलना को दिखाना उचित नहीं होगा। टिड्डे की लंबाई चार सेंटीमीटर से पाँच सेंटीमीटर होती है, जो कि चींटी की लंबाई से बहुत लंबी है, क्योंकि चींटी की लंबाई कुछ मिलीमीटर ही होती है। तुलना ज़्यादा अच्छी होगी यदि हम टिड्डे की लंबाई के बराबर एक के पीछे एक चींटियों की पंक्ति बना दें। इस प्रकार हम यह कह सकते हैं कि 20 से 30 चींटियों की कुल लंबाई एक टिड्डे की लंबाई के समान है। अगला उदाहरण लेते हैं। एक कार का मूल्य ढाई लाख रुपए है और एक मोटरसाइकिल का मूल्य पचास हज़ार रुपए है। यदि हम उनके मूल्यों का अंतर लें तो यह दो लाख रुपए होगा। यदि हम तुलना भाग द्वारा करें तो वो इस प्रकार होगी। पृष्ठ दो सौ पैंसठ। ढाई लाख बटा पचास हज़ार बराबर पाँच बटा एक। हम कह सकते हैं कि कार का मूल्य मोटरसाइकिल के मूल्य का पाँच गुना है। इस प्रकार कुछ परिस्थितियों में भाग द्वारा तुलना अंतर द्वारा तुलना से बेहतर सिद्ध होती है। भाग द्वारा तुलना को ही अनुपात कहा जाता है। आगे के खंड में हम अनुपात के विषय में और अधिक सीखेंगे।
बारह दशमलव दो, अनुपात। ये समझिए, ईशा का वज़न 25 किलोग्राम है और उसके पिता का 75 किलोग्राम। पिता का वज़न पुत्री के वज़न का कितना गुना है? ये तीन गुना है। एक पेन का मूल्य दस रुपए है और एक पेंसिल का मूल्य दो रुपए है। पेन का मूल्य पेंसिल के मूल्य का कितने गुना है? स्पष्ट है कि पाँच गुना। उपरोक्त उदाहरण में हमने दो राशियों की कितने गुना के रूप में तुलना की। ये तुलना अनुपात कहलाती है। हम अनुपात को कॉलन चिन्ह द्वारा दर्शाएँगे। पिछले उदाहरणों को दोबारा लेते हैं। हम कह सकते हैं, पिता के वज़न का पुत्री के वज़न के साथ अनुपात बराबर पिछहत्तर बटा पच्चीस बराबर तीन बटा एक बराबर तीन अनुपात एक। पेन के मूल्य का पेंसिल के मूल्य से अनुपात बराबर दस बटा दो बराबर पाँच बटा एक बराबर पाँच अनुपात एक। प्रयास कीजिए। एक एक कक्षा में बीस लड़के और चालीस लड़कियाँ हैं। लड़कों की संख्या का लड़कियों की संख्या से क्या अनुपात होगा? दो, रवि एक घंटे में छह किलोमीटर चलता है, जबकि रोशन एक घंटे में चार किलोमीटर चलता है। रवि द्वारा तय की गई दूरी से रोशन द्वारा तय की गई दूरी का अनुपात ज्ञात कीजिए। यहाँ एक और समस्या है। एक कक्षा में 20 लड़के तथा 40 लड़कियाँ हैं। अनुपात ज्ञात कीजिए। ए, लड़कियों की संख्या का कुल विद्यार्थियों से। बी, लड़कों की संख्या का कुल विद्यार्थियों से। सर्वप्रथम हमें कुल विद्यार्थियों की संख्या की आवश्यकता है, जो कि इस प्रकार है। लड़कियों की संख्या जमा लड़कों की संख्या बराबर 20 जमा 40 बराबर 60। तब लड़कियों की संख्या का कुल विद्यार्थियों की संख्या से अनुपात चालीस बटा साठ बराबर दो बटा तीन बराबर दो अनुपात तीन। भाग बी का हल इसी प्रकार निकालिए। पृष्ठ दो सौ छियासठ। एक उदाहरण और लेते हैं। घर में पाई जाने वाली छिपकली की लंबाई 20 सेंटीमीटर है और मगरमच्छ की लंबाई 4 मीटर।
मैं तुमसे पाँच गुनी लंबी हूँ, छिपकली ने कहा। जैसा कि हम समझ सकते हैं कि यह बिल्कुल गलत है। एक छिपकली की लंबाई मगरमच्छ की लंबाई से पाँच गुना नहीं हो सकती। तो गलती कहाँ है? ध्यान से समझें तो छिपकली की लंबाई सेंटीमीटर में है और मगरमच्छ की लंबाई मीटर में दी गई है। अतः हमें उनकी लंबाइयों को एक जैसी इकाइयों में बदलना होगा। मगरमच्छ की लंबाई बराबर चार मीटर बराबर चार गुणा सौ बराबर चार सौ सेंटीमीटर। अतः मगरमच्छ की लंबाई का छिपकली की लंबाई से अनुपात इस प्रकार होगा। बराबर चार सौ बटा बीस बराबर बीस बटा एक बराबर बीस अनुपात एक। और यहाँ एक चित्र है जिसमें मगरमच्छ छिपकली से कह रहा है, मैं बड़ा हूँ, तुम छोटे हो। दो राशियों की तुलना तभी की जा सकती है जब वे दोनों एक ही इकाई में हों। छिपकली की लंबाई का मगरमच्छ की लंबाई से अनुपात क्या होगा? यह होगा बीस बटा चार सौ बराबर एक बटा बीस बराबर एक अनुपात बीस। ध्यान दीजिए कि एक अनुपात बीस और बीस अनुपात एक दोनों एक दूसरे से भिन्न हैं। एक अनुपात बीस छिपकली की लंबाई का मगरमच्छ की लंबाई से है और बीस अनुपात एक मगरमच्छ की लंबाई का छिपकली की लंबाई के साथ है। एक और उदाहरण देखते हैं। पेंसिल की लंबाई 18 सेंटीमीटर है और इसका व्यास 8 मिलीमीटर है। पेंसिल के व्यास का उसकी लंबाई के साथ अनुपात क्या होगा? व्यास तथा लंबाई दोनों की इकाई अलग दी हुई है, अतः उन्हें समान इकाई में बदलने की आवश्यकता है। पेंसिल की लंबाई बराबर 18 सेंटीमीटर बराबर 18 गुणा दस मिलीमीटर बराबर 180 मिलीमीटर। पेंसिल के व्यास का उसकी लंबाई के साथ अनुपात बराबर आठ बटा एक सौ अस्सी बराबर दो बटा पैंतालीस बराबर दो अनुपात पैंतालीस। पृष्ठ दो सौ सड़सठ। प्रयास कीजिए। एक, सौरभ घर से स्कूल पहुँचने में पंद्रह मिनट लेता है और सचिन एक घंटा लेता है। सौरभ द्वारा लिए गए समय और सचिन द्वारा लिए गए समय का अनुपात ज्ञात करो। दो, एक टॉफी का मूल्य पचास पैसे है और एक चॉकलेट का दस रुपए। टॉफी के मूल्य का चॉकलेट के मूल्य से अनुपात ज्ञात कीजिए। तीन, एक स्कूल में एक वर्ष में तिहत्तर छुट्टियाँ बनती हैं। छुट्टियों का वर्ष के कुल दिनों के साथ अनुपात ज्ञात कीजिए।
कुछ और ऐसी ही परिस्थितियों के विषय में सोचिए जहाँ आपको दो समान राशियों की तुलना करनी पड़े और दोनों राशियों की इकाइयाँ भिन्न हों। हम अनुपात की संकल्पना का प्रयोग दैनिक जीवन की बहुत सी परिस्थितियों में बिना जाने ही करते हैं। आकृति ए तथा बी की तुलना करें। आकृति बी आकृति ए से ज़्यादा वास्तविक लगती है। क्यों? प्रश्न के साथ ही दो आकृतियाँ दी गई हैं, जिनमें दो अलग लड़कों की तस्वीरें हैं। आकृति ए में टांगें बाकी शरीर की तुलना में लंबी हैं। ये इसलिए है कि हम टांगों की शरीर के अन्य हिस्सों से तुलना में एक खास अनुपात की आशा रखते हैं। यहाँ एक और चित्र है जिसमें दो अलग-अलग पेंसिलें नज़र आ रही हैं। चित्र में बनी दोनों पेंसिलों की तुलना कीजिए। क्या पहली पेंसिल देखने में पूरी पेंसिल लगती है? नहीं। क्यों नहीं? कारण यह है कि पेंसिल की मोटाई और लंबाई में सही अनुपात नहीं है। हम अलग-अलग परिस्थितियों में एक जैसा अनुपात देख सकते हैं। ये समझिए, एक कमरे की लंबाई 30 मीटर और इसकी चौड़ाई 20 मीटर है। अतः कमरे की लंबाई का चौड़ाई से अनुपात बराबर 30 बटा बीस बराबर तीन बटा दो बराबर तीन अनुपात दो। एक पिकनिक में 24 लड़कियाँ और 16 लड़के जा रहे हैं। लड़कियों की संख्या का लड़कों की संख्या से अनुपात बराबर चौबीस बटा सोलह बराबर तीन बटा दो बराबर तीन अनुपात दो। दोनों ही उदाहरणों में अनुपात तीन अनुपात दो है। न्यूनतम रूप में तीस अनुपात बीस और चौबीस अनुपात सोलह अनुपात समान हैं और वे तीन अनुपात दो के बराबर हैं। ये तुल्य अनुपात कहलाते हैं। क्या आप कुछ और उदाहरण सोच सकते हैं जो न्यूनतम रूप में तीन अनुपात दो के तुल्य हों? इस प्रकार की परिस्थितियाँ लिखना जिनसे एक खास अनुपात मिले रोचक होंगी। उदाहरण के लिए एक ऐसी परिस्थिति लिखिए जिसमें अनुपात दो अनुपात तीन है। मेज की चौड़ाई का लंबाई से अनुपात दो अनुपात तीन है। शीना के पास दो कंचे हैं और उसकी मित्र शबनम के पास तीन कंचे हैं। शीना और शबनम के कंचों का अनुपात दो अनुपात तीन है।
पृष्ठ दो सौ अड़सठ। क्या आप कुछ और ऐसे उदाहरण लिख सकते हैं जिसमें यही अनुपात आए? अपने मित्रों को कुछ अनुपात देकर उनसे उन पर आधारित कुछ उदाहरण बनवाएँ। रवि और रानी ने एक व्यापार शुरू किया और दो अनुपात तीन में धन निवेश किया। एक वर्ष बाद कुल लाभ चार लाख रुपए था। रवि ने कहा कि हम ये लाभ बराबर बांट लेते हैं। रानी ने उत्तर दिया, मुझे ज़्यादा मिलना चाहिए क्योंकि मैंने ज़्यादा निवेश किया है। तब यह निर्णय लिया गया कि निवेश के अनुपात में ही लाभ बांटा जाएगा। यहाँ दो अनुपात तीन के अनुपात में दो और तीन दो ही राशियाँ हैं। इन राशियों का योग बराबर दो जमा तीन बराबर पाँच। इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कि यदि पाँच रुपए लाभ है तो रवि को दो रुपए और रानी को तीन रुपए मिलेंगे। और हम कह सकते हैं कि पाँच हिस्सों में से दो हिस्से रवि का और तीन हिस्से रानी को मिलेंगे। इससे अभिप्राय होगा कि रवि को कुल लाभ का दो बटा पाँच मिलेगा और रानी को तीन बटा पाँच। यदि कुल लाभ पाँच सौ रुपये है तो रवि को मिलेगा दो बटा पाँच गुणा पाँच सौ बराबर दो सौ रुपये और रानी को तीन बटा पाँच गुणा पाँच सौ बराबर तीन सौ रुपये। अब यदि कुल लाभ चार लाख रुपए हो तो प्रत्येक को कितना हिस्सा मिलेगा? रवि का हिस्सा बराबर दो बटा पाँच गुणा चार लाख रुपए बराबर एक लाख साठ हज़ार रुपए। और रानी का हिस्सा बराबर तीन बटा पाँच गुणा चार लाख रुपए बराबर दो लाख चालीस हज़ार रुपए। क्या आप कुछ और उदाहरणों के विषय में सोच सकते हैं जहाँ आपको कुछ चीज़ों को एक अनुपात में बांटना है? तीन ऐसी और समस्याओं को बनाइए और अपने मित्रों से हल करवाइए। प्रयास कीजिए। एक, अपने बैग में रखी कॉपियों की संख्या का पुस्तकों की संख्या से अनुपात ज्ञात कीजिए। दो, अपनी कक्षा की कुल डेस्कों की संख्या का कुल कुर्सियों की संख्या से अनुपात ज्ञात कीजिए। पृष्ठ दो सौ उनहत्तर। तीन, अपनी कक्षा में उन छात्रों की संख्या ज्ञात कीजिए जिनकी आयु बारह वर्ष से ऊपर है। अब बारह वर्ष से ऊपर आयु वाले छात्रों की संख्या का कक्षा के बाकी छात्रों की संख्या के साथ अनुपात ज्ञात कीजिए। चार, अपनी कक्षा के दरवाजों की संख्या का खिड़कियों की संख्या से अनुपात निकालिए। पाँच, एक आयत बनाइए, उसकी लंबाई का चौड़ाई से अनुपात निकालिए।
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.